Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट साइंस का Lecture video लेकर आ गया हूं, जिसमें हम पढ़ने वाले हमारे सेवंथ स्टैंडर्ड के लिए साइंस सब्जेक्ट का जो हमारा चैप्टर चल रहा था दोस्तों, पार्ट टू के सिलेबस का, यानी कि chapter number thirteen changes physical and chemical. आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का Lecture नंबर टू आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट Lecture है। एंड साथ ही में आज ये जो चैप्टर है हमारा चेंजेस Physical and Chemical आज हो जाएगा टोटली कंप्लीट, यानी कि lecture number two is the last lecture of this particular chapter. तो दोस्तों प्रीवियस जो Lecture हुआ था, यानी कि इसका Lecture नंबर वन जो हुआ था प्रीवियस जो आपका वीक था, उसमें हमने जो साइंस का शेड्यूल में जब लिया था ये, तो हमको बता देते हैं कि क्या क्या हमने टॉपिक्स कवर किए थे ताकि आपको याद आ जाए। एंड फिर आगे का भी पार्ट जो बचा हुआ है उसको भी हम लोग फटाफट से कंप्लीट करके ये पूरा चैप्टर जो है कंप्लीट कर देंगे। ओके, तो शुरुआत करते हैं हम लोग। नॉर्मली प्रीवियस Lecture में हमने कहा था, स्टार्ट किया था कि चेंजेस किस प्रकार होते हैं, क्योंकि नॉर्मली चैप्टर का नाम आप देख सकते हो Physical and Chemical. तो generally there are two types of changes, एक होता है Physical, दूसरा होता है केमिकल। फिर उसके बाद हमने देखा था और भी बहुत सारे तरीके के चेंजेस होते हैं, जैसे कि देखा था हमने यूजफुल चेंजेस हो सकते हैं, हार्मफुल चेंजेस हो सकते हैं, कि कौन से चेंजेस हमारे लिए फायदेमंद है, कौन से चेंजेस हमारे लिए नुकसानदायक होते हैं, वो देखा था। कुछ चेंजेस ऐसे होते हैं जो बहुत फास्ट हो जाते हैं, यानी कि फास्ट या फिर क्विक चेंजेस हमने पढ़ा था। फिर उसका अपोजिट देखा था स्लो चेंज, यानी कि बहुत धीरे धीरे अगर कुछ चेंज हो रहा है तो स्लो चेंज बोलते हैं। फिर हमने देखा था दोस्तों, इसके बाद हमने देखा था एक और टाइप का चेंज जिसका नाम है periodic and non periodic changes. अगर कोई भी इंटरवल ऑफ टाइम जो होता है, एक प्रॉपर इंटरवल ऑफ टाइम के हिसाब से चेंज हो रहा है तो उसको हम लोग पीरियोडिक चेंज, या फिर उसका उल्टा जो नहीं होता है उसको नॉन पीरियोडिक चेंज। इतना हमने हमारे पहले Lecture में कवर किया था। जरूर से आपने Video देखा होगा पहला Lecture, अगर आपने नहीं देखा है तो आप जाके देख सकते हो दोस्तों, आपको मिल जाएगा वहां पर। ठीक है, तो शुरुआत करते हैं हमारे आज के Lecture की। सबसे पहला जो टॉपिक हमें आज के दिन पढ़ना है दोस्तों, ये हम लोग का जो टॉपिक है वो अगेन Physical and Chemical के रिलेटेड ही है। वी नो दैट दोस्तों कि कोई भी चेंज दो ही तरीके से मेनली होता है, या तो वो फिजिकली होगा यानी कि बाहर से होगा, या फिर वो अंदर से होगा। तो जब बाहर से होता है वो जो चेंजेस होता है उसको हम लोग बोलते हैं फिजिकली चेंज, ठीक है ना, फिजिकली चेंजेस। एंड जो चीज अंदर से होता है उसको हम लोग बोलते हैं केमिकली चेंजेस। अब ये होता कैसे, नॉर्मली एग्जांपल के साथ मैं आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। तो let's suppose I am taking one example, जैसे कि आपका एक आइस का क्यूब है, यानी कि बर्फ है, ठीक है ना, एक आइस का क्यूब है। आप फ्रिज में से क्या करो, जैसे मैंने ये पहले भी बताया था आपको कि आपको बस लेना है कि फ्रिज में से फ्रीजर में खोल के आपको एक बर्फ का टुकड़ा उठाना है और वो बर्फ के टुकड़े को थोड़ी देर आप अपने लाइक रूम टेम्परेचर, जो आपका नॉर्मल टेम्परेचर होता है उसको बाहर निकाल के बस रख दो, फिर उसको ऑब्जर्व करो। आप जब उसको देखोगे तो आपको यह महसूस होगा कि धीरे धीरे वो जो आइस का टुकड़ा जो था, सॉलिड जो था, कड़क था ना, सॉलिड था ना, वो धीरे धीरे मेल्ट होने लगेगा, यानी पिघलने लगेगा। और जब पिघल जाएगा दोस्तों तो क्या बन जाएगा, पानी बन जाएगा, यानी कि आइस बन जाएगा, वाटर। यानी कि इन शॉर्ट क्या हो रहा है, उसका मतलब क्या हो रहा है कि आपका जो सॉलिड होता है, कड़क ठोस मजबूत सॉलिड जो आइस क्यूब होता है वो कन्वर्ट हो जा रहा है किसमें, लिक्विड में। यानी कि यहां पे क्या हो रहा है, कौन सा टाइप का चेंज हो रहा है, यहां पे जो टाइप का चेंज हो रहा है वो हो रहा है यहां पे फिजिकल चेंजेस। यानी कि वो पहले कड़क था, दिखने में कड़क था, छूने में कड़क था, वो पिघल के पानी बन गया, नरम हो गया, एक लिक्विड बन गया। That is the basic meaning of physical या फिर केमिकल चेंजेस, ठीक है, ये आपको समझ में आ गया होगा। And there are so many examples हम लोग और बता सकते हैं, जैसे कि आपको एक एग्जाम्पल बताता हूं कि कोई भी एक मैंगो ले लो, ठीक है, एक पक्का मैंगो ले लो, कच्चा, लाइक रॉ बोलते हैं ना हम लोग, रॉ मैंगो, कच्चा मैंगो है, जब वो धीरे धीरे दो से तीन महीने के बाद पक जाता है पेड़ पे, क्या बन जाता है, राइप मैंगो बन जाता है, यानी कि पक्का मैंगो बन जाता है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है ना कि ये जो टाइप का मैं चीज बता रहा हूं, ये एग्जाम्पल जो बता रहा हूं ना, ये सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है ये दोनों के लिए, क्योंकि रॉ मैंगो पहले ग्रीन कलर का होता है, करेक्ट है। अब वो ग्रीन कलर का मैंगो जब वो राइप हो जाता है तो या तो वो येलो बन जाता है या तो वो लगभग ऑरेंज या फिर रेडिश कलर का बन जाता है, ठीक है ना। उसका कलर जो है मिक्सअप होता है, आपने देखा होगा अलग अलग टाइप के आम, एक कोई एकदम पीला बन जाता है, कोई थोड़ा ऑरेंज कलर का बन जाता है, कोई थोड़ा रेडिश बन जाता है, आपने देखा होगा। यानी कि green mango yellow orange red बन जाता है, यानी कि ये कौन सा हो गया, बाहर से देखने में हो गया, यानी कि एक तरीके से Physical चेंजेस हो गया। लेकिन वही अंदर से भी ये चेंज हो रहा है, कैसे कि अगर आपने टेस्ट किया है रॉ मैंगो तो ये थोड़ा सा खट्टा लगता है, यानी कि सावर इन टेस्ट, लेकिन वही चीज आप जो पक जाता है मैंगो, कच्चा होने के बाद बाद में वो दो महीने के बाद पक जाता है, येलो ऑरेंज या फिर रेड मैंगो होता है, वो लगभग आपको कैसा लगता है, स्वीट इन टेस्ट लगता है, स्वीटी सावरी, ठीक है ना, थोड़ा सा खट्टापन थोड़ा सा मीठापन, ऐसा आपको टेस्ट आता है। यानी कि क्या हो रहा है, वो अंदर से भी चेंज हो रहा है। यानी कि हम बोल सकते हैं कि ये जो टाइप का मैंने एग्जांपल लिया, रॉ मैंगो कन्वर्ट हो रहा है राइप मैंगो के अंदर, वो फिजिकली चेंजेस का भी एग्जांपल है और साथ ही में केमिकल चेंजेस, क्योंकि उसके अंदर का केमिकल चेंज हो रहा है ना। पहले वो खट्टा लग रहा था, यानी कि उसके अंदर एसिडिक कंटेंट ज्यादा था, लेकिन अभी वो मीठा लग रहा है, यानी कि उसके अंदर कार्बोहाइड्रेट्स एंड ग्लूकोज कंटेंट ज्यादा है, दैट्स वाई वो स्वीट टेस्ट में आ गया। तो ऐसे देखा जाए हमारे डे टू डे लाइफ में आप जब देखोगे ना, पूरे डे टू डे आपका जो शेड्यूल होगा उसमें आप जब देखोगे तो ऐसे आपको इन न्यूमरस एग्जांपल, यानी कि बहुत सारे अनगिनत एग्जांपल आपको अपने डे टू डे लाइफ में देखने मिलेंगे। आप एक गैस को चल, जलाते हो, यानी कि जो आप लाइटर मारते हो, माचिस डालते हो, तो वो आग पकड़ लेता है, तो वो भी क्या हो रहा है, एक तरीके से Physical, एक तरीके से केमिकल चेंज हो रहा है। कुछ चीज आप जला रहे हो वो क्या बन रहा है, लाइक कार्बन डाइऑक्साइड बन रहा है, तो वो भी एक केमिकल चेंजेस हो रहा है। हम ऑक्सीजन ले रहे हैं लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकाल रहे हैं, ये भी क्या हो रहा है, हमारे अंदर से केमिकल चेंजेस हो रहा है। कोई छोटा पौधा, कोई ये प्लांट है वो बड़ा हो रहा है, तो वो क्या हो रहा है, उसका Physical चेंजेस हो रहा है। कोई इंसान जो है पतले से मोटा हो रहा है, तो वो क्या हो रहा है, Physical चेंजेस हो रहा है। तो ऐसे आप सोचो दोस्तों, खाली आपको सोचना लगेगा यहाँ पे, क्योंकि देखो सेवेंथ में हो ना, यही मौका है दोस्तों अपने आप को ना बूस्ट करने का। सिर्फ किताबी भाषा पढ़ के कुछ नहीं होता, ये मैं आपको बहुत बार बताया हूँ अपने अलग से लेक्चर में, जे आर टॉक्स पे भी मैं हमेशा बताता रहता हूँ। किताबी भाषा पढ़ोगे तो सिर्फ किताब के कीड़े बन के रह जाओगे, आपको किताब का कीड़ा नहीं बनकर आपको सिलेबस तो पढ़ना है, लेकिन आपको एक्स्ट्रा नॉलेज और दुनिया भर की नॉलेज आपको करनी है, और वो कहां से मिलेगा, हम बैठे हैं आपको देने के लिए। तो वो चीज आप हमारा कंसेप्चुअल नॉलेज अगर आप जो भी मैं देने की कोशिश करता हूं, जो मेरे पास थोड़ा बहुत है, वो आप गेन करोगे तो आपको बहुत ज्यादा हेल्प मिलेगा। ठीक है दोस्तों, तो ये चीज आपको समझ में आ गया। तो यहां पे इन शॉर्ट हम लोग बोल सकते हैं कि कुछ ऐसे एग्जाम्पल जिसकी जो प्रॉपर्टी होती है ना, ओरिजिनल प्रॉपर्टी से सेम होती है, तो उसको हम लोग Physical प्रॉपर्टी, Physical चेंजेस बोलते हैं। यानी कि इन शॉर्ट अगर मैं दोनों का डेफिनेशन बता दूं, ठीक है, ध्यान से सुनना, ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है। इन शॉर्ट मैं Physical चेंजेस और केमिकल चेंजेस का डेफिनेशन अगर बता दूं, मतलब कोई भी एक ऐसा चीज, कोई भी एक ऐसा चीज जिसका केमिकल जो होता है, यानी कि जो अंदर से बनावट जो है वो सेम है, लेकिन खाली उसका Physical अपीयरेंस डिफरेंट हो रहा है और उसकी प्रॉपर्टी भी सेम है। यानी कि अगर कुछ उसकी प्रॉपर्टी होती है ना, तो वो अगर सेम हो रही है, खाली उसका Physical अपीयरेंस बाहर से दिखने में वो चेंज हो रहा है, तो वो चीज होता है हमारा Physical चेंजेस। और केमिकल चेंजेस में मतलब क्या हो रहा है कि उसका प्रॉपर्टी जो होता है, जो उसकी विशेषताएँ हैं, जो उसकी गुण है, वो चेंज हो रहा है, तो हम समझ लेना कि वो क्या है, केमिकल प्रॉपर्टी है। यानी कि अगर कोई कच्चा आम खट्टा लग रहा था तो वो पक गया तो मीठा लगने लगा, मानो कि उसका अंदर का जो केमिकल प्रॉपर्टी था वही चेंज हो गया ना, तो इसके लिए हम लोग क्या बोलेंगे कि ये केमिकल चेंज है। क्लियर है दोस्तों? तो पूरी उम्मीद करता हूं कि what do you mean by Physical change and what do you mean by chemical change, ये आपको बहुत ही आसानी से क्लियर हो गया होगा। एंड यही था दोस्तों हमारा Physical एंड केमिकल चेंजेस का basic difference and basic meaning. Clear है दोस्तों, आपको समझ में आ गया होगा। अब आपका जो चैप्टर है दोस्तों, इसमें एक ही, अ, छोटा सा टॉपिक और रह गया है, फिर हमारा जो चैप्टर है टोटली कंप्लीट हो जाएगा। तो उसको मैं लेना चाहूंगा यहाँ पे, जिसका नाम है करोजन। एक बहुत ही बेहतरीन और इंटरेस्टिंग टॉपिक है और आपके सेवेंथ के हिसाब से ना बहुत ही ज्यादा मजेदार है, क्योंकि ना देखो आप ये चीज अगर अभी समझ गए तो ये आपको ना हर स्टैंडर्ड में काम आने वाले है, चाहे आप एट में रहो, नाइन्थ में रहो, टेंथ में रहो, इलेवेंथ में रहो, हर चीज में ये चीज काम आने वाला है। तो ये इंपॉर्टेंट जो टॉपिक है जिसका नाम है दोस्तों करोजन, ठीक है, क्या बोलते हैं इसको, करोजन बोलते हैं, ठीक है, प्रॉपरली लिखा लेता हूं, करोजन। अब करोजन का बेसिक मीनिंग होता है जंग लगना, जिसको हम लोग रस्टिंग बोलते हैं ना एक तरीके से। तो rusting is one of the example. Rusting जो होता है जो आयरन में लग जाता है, रस्टिंग ऑफ आयरन, ठीक है ना, जो आपका लोखंड होता है उसमें जंग लग जाता है, आपको पता है ना, ये आम भाषा का मैं इस्तेमाल कर रहा हूं। तो जंग लगना is nothing but a type of corrosion. तो करोजन का मतलब क्या होता है, कोई भी एक ऐसा सब्सटेंस जिसके ऊपर कुछ ऐसे, अ, एलिमेंट का रिएक्शन हो जाता है जिसके वजह से उसकी जो केमिकल प्रॉपर्टी होती है as well as Physical property जो होती है वो चेंज हो जाती है, उसके लिए वो पर्टिकुलर चीज को हम लोग बोलते हैं करोजन। जैसे कि आयरन का एग्जांपल मैंने दिया था, लेट सपोज मेरे पास एक आयरन का टुकड़ा इतना बड़ा, ठीक है ना, रॉ आयरन, रॉ आयरन मतलब क्या होता है, इसके ऊपर कोई भी कलर का पेंट नहीं मारा हुआ है, कच्चा आयरन है, मतलब नॉर्मल आयरन का टुकड़ा है। तो आप उसको थोड़ी देर छोड़ दो, थोड़े दिन छोड़ दो ऐसे ही, तो आप देखोगे घर में आपके देख लो कोई भी लोखंड का सामान आपके घर में अगर पड़ा है दोस्तों, तो आप देख सकते हो उसको थोड़े दिन के बाद ऑब्जर्व करना, उसके ऊपर क्या आ जाता है ना, एक लेयर आ जाता है, और उसको आप जब हाथ से छुओगे ना तो आपको रेड रेड कलर का पाउडर जैसा हाथ में लगेगा। तो उसी को तो बोलते हैं हम लोग रस्टिंग होना, यानी कि जंग लगना। सुना होगा ना दोस्तों कि यार लोखंड के ऊपर जंग लग गया, ठीक है। अब जंग लगने से क्या होता है, पहली बात तो उसका Physical अपीयरेंस चेंज हो गया, यानी कि ऊपर का जो लेयर है उसका कलर चेंज हो गया, Physical अपीयरेंस चेंज हो गया, साथ ही में केमिकल अपीयरेंस भी चेंज हो रहा है, यानी कि वो अंदर से, अंदर से क्या हो रहा है, <clears throat> अंदर से वो वीकर हो रहा है, यानी कमजोर बन रहा है, क्योंकि जब भी जंग उसके ऊपर आता है, रस्टिंग जब उसके ऊपर आती है, तो वो उसके बॉन्ड जो होते हैं, यानी कि आयरन और आयरन के बीच में एक बॉन्ड होता है दोस्तों, जो उसके एटम्स को पकड़ के रखता है, उसको क्या करता है, वो कमजोर बना देता है। तो जब आयरन और आयरन के बीच का जो बॉन्ड है वो कमजोर हो जाएगा या फिर टूट जाएगा, तो जो आयरन का रॉड होगा ना, वो जंग लगा हुआ, उसको आप अपनी ताकत से भी मोड़ने की कोशिश करोगे ना, आप उसको तोड़ सकते हो, इतना आपके पास पावर आ जाएगा। वो आपके पास पावर नहीं आया क्योंकि आयरन ही वहां पे कमजोर हो गया था। इसके लिए जो बड़े-बड़े ब्रिजेस होते हैं, आपने सुना होगा ना कि बहुत सौ साल पुराना ब्रिज, पचास साल पुराना ब्रिज, कुछ बिल्डिंग्स अपने आप टूट के बिखर जाते हैं। क्यों टूटते? क्योंकि उनके अंदर जो लोखंड का सरिया डाला होता है, आपने देखा ना, रॉड डालते, आपने कंस्ट्रक्शन जब भी हुआ है तब देखा होगा, तो जो रॉड डालते ब्रिजेस में, बड़े-बड़े खंबे में, लोखंड का इस्तेमाल करते हैं तो क्या होता था, जंग लग लग के उसमें सालों साल, मतलब ऐसा नहीं कि ये एक साल में हो जाता है, इसको बहुत टाइम लगता है, लाइक पचास साल सौ साल लगता है, क्योंकि लोखंड का भी एक कैपेसिटी होता है, आयरन का एक कैपेसिटी होता है, लगभग फिफ्टी टू हंड्रेड ईयर्स वो सर्वाइव कर सकता है। लेकिन उसके बाद बार बार पानी लगने की वजह से, बार बार ऑक्सीजन लगने की वजह से क्या होता है, उसके अंदर रिएक्शन होता है और आपका जो आयरन होता है, फेरस जिसको बोलते हैं आयरन एफ ई, और वो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके क्या बना लेता है, फेरस ऑक्साइड बना लेता है, और या फिर F E two O three बना लेता है, फेरस ऑक्साइड। तो ये क्या करता है, एक तरीके से आयरन को कमजोर और खोखला बना देता है और धीरे-धीरे ये बहुत ही ज्यादा कमजोर हो जाता है। और एक टाइम ऐसा आता है कि जो आपके बड़े-बड़े मटेरियल जिससे बनते हैं आयरन से, कंपनीज बनती है, फैक्ट्रीज बनती है, ब्रिजेस बनते हैं, रेलवे ट्रैक्स भी बनते हैं, आपने देखा होगा खंबे बनते हैं, ये सभी चीज़ एक टाइम के बाद कमजोर हो जाता है और उसको रिप्लेस करने की जरूरत पड़ती है। लेकिन जिन्होंने नजरअंदाज किया होता है, रिप्लेस नहीं करते हैं, तो वो टूट जाता है और बहुत ही नुकसान पहुंचता है। ये आपने देखा होगा। क्लियर है दोस्तों? तो यही था हमारा आज का टॉपिक जिसमें हमने आपको पढ़ा है करोजन क्या होता है। तो बेसिक मीनिंग वही है कि एक रेड कलर का ब्राउन लेयर बन जाता है लोखंड के ऊपर, उसी को हम लोग करोजन बोलते हैं, जिसको इन शॉर्ट रस्टिंग भी बोला जाता है। और ये क्यों होता है? Because of oxygen. जब भी लोखंड के साथ ऑक्सीजन रिएक्ट करता है, चाहे वो पानी के थ्रू रिएक्ट करे, चाहे वो हमारे एटमॉस्फेयर में हवा के में जो ऑक्सीजन है उसके वजह से करे, दोनों ही तरीके से यहाँ पे आ, ये क्या बोलते हैं उसको, रस्टिंग होता है और जिसके वजह से प्रॉब्लम क्रिएट होता है। तो अब एक और सवाल यहाँ पे ये उठता है कि रस्टिंग जो चलो होता है, लेकिन उसको क्या हम रोक नहीं सकते क्या? यस, बिल्कुल रोक सकते हैं। तो उसका प्रिवेंशन क्या होता है ये भी आपको बता देता हूँ, कोई बताएगा नहीं आपको प्रिवेंशन। तो सबसे बेस्ट तरीका है, आपने देखा होगा कि लोखंड को कभी ऐसा डायरेक्टली छोड़ा नहीं जाता, उसके ऊपर एक पेंट मारा जाता है। तो या तो जब भी उसके ऊपर आप पेंट मार दोगे ना, यानी कि एक समझ लो आयरन का टुकड़ा था, उसके ऊपर आपने चारों बगल से पूरा कोट कर दिया, पेंट कर दिया, तो क्या होगा कि जो ऑक्सीजन होगा वो पेंट के लेयर के अंदर घुस ही नहीं पाएगा आयरन के पास, तो आयरन के पास चले ही नहीं जाएगा, घुस ही नहीं पाएगा, तो आयरन के साथ वो रिएक्शन नहीं कर पाएगा, तो हमारा जो लोखंड होगा, आयरन होगा, वो सालों साल ऐसे ही टिका रहेगा। इसके लिए उसको जो भी आयरन की चीजें होती है उसके ऊपर कंटिन्यूसली आपको पेंट मारते रहना चाहिए। तो paint is one of the option. एक और ऑप्शन होता है गैल्वेनाइजिंग करना। गैल्वेनाइजिंग मतलब क्या होता है, एक कोटिंग करना। किसका कोटिंग होता है दोस्तों गैल्वेनाइजेशन में, कि एक तरीके से एक एलिमेंट होता है जिसको बोलते हैं जिंक। तो जिंक एलिमेंट क्या क्या करते हैं, इसके ऊपर जिंक का पानी चढ़ा देते हैं, यानी कि जिंक का एक लेयर होता है मेटल का, उसके ऊपर कोट कर दिया जाता है, क्योंकि जिंक के साथ ऑक्सीजन रिएक्ट नहीं करेगा। तो ऑक्सीजन जब आएगा टकराने की कोशिश करेगा यहाँ पे, वो टकरा के लौट जाएगा, क्योंकि आयरन के पास पहुंच ही नहीं पाया, क्योंकि जिंक ने उसका रास्ता रोक के रखा था। तो ऐसे देखा जाए तो बहुत सारे टेक्निक है, गैल्वेनाइजिंग है, टिनिंग है, टिनिंग में टिन के साथ रिएक्शन करते हैं, फिर इलेक्ट्रोप्लेटिंग है, gold electroplating, silver electroplating, there are so many types of like methods by which we can prevent the corrosion, मतलब आयरन को रस्टिंग से बचा सकते हैं। क्लियर है? तो पूरी उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ये टॉपिक समझ में आ गया होगा। एंड फाइनली मैं ये बोल सकता हूं कि हमारा जो चैप्टर है जिसका नाम है चेंजेस Physical and Chemical, ये होता है फाइनली कंप्लीट। क्लियर है दोस्तों? तो पूरी उम्मीद करता हूं कि हमारा आज का ये Lecture Video एंड ये चैप्टर आपको बहुत ही पसंद आया होगा। तो प्लीज हमें फटाफट से कमेंट करके बताइए कैसा लगा है हमारा ये वीडियो एंड ये चैप्टर। अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए, यूजफुल लगा है फ्रेंड्स, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोगों के साथ, फटाफट से शेयर करो। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.